C.I.E.T. N.C.E.R.D. द्वरप्रस्तुत है कक्षाच्छे की उर्दू की पाठे पुस्तक अपनी जबान के एक पाठ पर आधारित कारेक्रम हवाई के लिए बीवी चूला फूक रही थी गीली लकणियां उठा कर दे दी जैसे खैरात में ही तो दी है मुशी जी आते हैं अरे भई कहां गई लाहॉल विला कुवत वही हांडी चूला अरे छोड़ू भी उसे अरे मैं पूछता हूँ कुई तार तो नहीं आया तार? कैसा तार? यानि मालूम भी है आज साथ तारीख है अरे आज ही तो तार आएगा उस लोटरी का वो टिकट भी रख लिया है समाल के पहले तो वो मुझे निकाल कर दे दो टिकट निकाले देती हूँ मगर हांडी में देर हो जाएगी और नसीम स्कूल से आकर मेरा सर खाएगा अरे जाओ जाओ तुम टिकट निकालो बस अरे कौन है भई जी मैं सलीम अरे तो आजाओ तुम से छुपता कौन है भई आदाब आदाब अर्जे जीते रहो जीते रहो कहो खैरियत है वतन और बच्चे सब अच्छे हैं जी हाँ सब अच्छे हैं बीवी को नजला है बड़ा बच्चा बुखार में मुब्तला है और छोटे के चेचक निकल आई है बारहाल खैरियत है रास्ते में तारखर का कोई आदमी तो लाल बाइसिकल पर नजर नहीं आया ना नहीं तो क्यों खैरियत तो है एक तार का इंतिजार है मिया ये तुमने जर्द भाग के चौराहे के करीब लाल रंग की दो मंजिला कोठी देखी है जिसके सामने जरा बाग वगरा लगा हुआ है हाँ हाँ वही कोठी ना जो आजकल बिक रही है हाँ हाँ और क्या मेरा खयाल है ले लूँ क्या पड़ी रहेगे क्या कह रहे है भावी आदा वर्ज भावी जी ते रहो अच्छे तो हो बिलकुल सही ये लो टिकेट संभालो हाँ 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 यही है तो मिया सलीम वैसे तो बुरी नहीं है वो उसके 40,000 मांगते हैं और खयाल है के 35 तक दे देंगे क्या चीज भावी आज एक कोठी देखी है अभी नई है शायद 10 बरस की होगी तो कौन ले रहा है वो कोठी फिर वही अरे साहाब मेरा ही इरादा है और कौन लेता और मिया सलीम जानते हो वहाँ मोटा रखनी की भी जगा है मुझे ये शेख चिलियों किसी बाते अच्छी नहीं लगती शेख चिलियों किसी बाते अरे जब उस कोठी में जाकर बैठोगी रानी बनकर तो इस वक्त पूछूंगा मिजाज शरीफ तुमारे तो आखिर मालूम तो हो कि किस्सा क्या है यानी क्या आप वाखगई खरीद रहे हैं कोठी अरे सलीम जड़ा इन से पहले ये पूछो के रुपिया कहा है तुम फिर वही हम तो अपना इंतिजाम पहले से कर रखें आखिर ये मौामला क्या है मैं तो खुद हैरान हूँ अच्छा तुम खयाली पुलाओ पकाते जाओ मगर मैं तो हांडी देख हूँ अरे जाओ जाओ मेरा क्या है मगर बाद में तुम ही कहोगी कि किसी सला मशवरा में शरीक नहीं किया मैं तो कहता था कि तुम भी चलकर कोठी देख लेती मगर खर अब कल परसों तक मोटर में चलकर देख लेना मोटर पर नहीं हवाई जहाज पर क्या मानी यानि तुम गलत समझती हो आखिर मैं क्या घास खा गया हूँ जो मोटर कमपनियों की फैरिस्त बटोरता फिरू मैंने तै किया है कि मैं एक छोटी सी गाड़ी रखूंगा रोज मर्रा के लिए और एक ज़रा कीमती और बड़ी भी होनी चाहिए क्या यानि की सचमुच की सडकों पर चलने वाली मोटर भाईया जी बहमा को तुम भी हैं और नहीं तो क्या कूगदार बच्चों का खिलो ना मगर मेरी अकल हैरान है कि आज यहां ये कैसी बाते हो रही है आखिर किस्सा क्या है कुछ मालूम भी तो हो तुम्हारे भाईया कहीं डाका डालने वाले हैं शायद अचा अचा फिर वही तुम तो चुपी रहो अरे सहाब मैं पूछता हूँ कि ये क्या नामुंकिन है एक बात बताएं मगर आज आपको ये खायाल कैसे आया वो भी बैठे बैठाए आखिर ये बड़े आदमियों किसी बातें बिला वजहा नहीं हो सकती न भई बात ये है कि अब की बार मैंने भी लौटरी का टिकट लिया है लौटरी का टिकट? है? यानि तुम भी हस रहे हो? मामिया, तुम भी? खुदा करे अभी थोड़ी देर में मुझको तुम देवर भावी पर हसना पड़े यानि मेरी समझ में नहीं आता कि आखिर इसमें हसने और मजा करने की कौन सी बात है? भावी सहाब, हसने माफ की जगा, हसने की वजह ये है कि सब कुछ हवाई मनसूबे हैं गोया मिया, दुनिया उम्मीद पर कायम है तुम चले हो वहाँ से हवाई मनसूबे लेकर और जो इसी बहाने से मेरे किस्मत में दौलत लिखी हो तो भावी सहाब, खुदा करे, अब के आपको ही नाम मिले सभी के दिन फिर जाएंगे अरे, दिन फिर जाएंगे? यकीन जानो के मैं तो तुम्हारी तरफ से स्टीफा लिख चुका हूँ ये देखो, बस्ते में कहां गया बस्ता? हाँ, ये देखो मेरा और तुम्हारा स्टीफा लिखा रखा है देखो ये रहा आपका स्टीफा तो ठीक है, मगर मेरा? हाँ, क्या खूब, क्या खूब यानि अब दुनिया को मुझ पर हस्वाओगे भी के लगपती का भाई 40 रुपन ली की नौकरी करे तुम जायदात का काम देखना दो गाउं और एक बाग पहले से तजवीज कर रखा है इसके अलावा और जायदात भी तो आखिर खरीदी जाएगी तो भाभी को बुला लीजे ना उनको तो शायद किसी भी बात की ख़बर ने अरे साहब, मैंने कहा सुनती हो हाँ, हाँ, सुन रही हूँ क्या है? नसीम को खाना खिला रही थी कहो, क्या कहते हो वही मुई जटे उड़ रही होंगी देखा भी है सलीम तुमने इसलिए नहीं बुलाता था तुम खयाली पुलाओ पकाते जाओ अच्छा भाभी, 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 भाभी बैट जाये ना बैट जाये भाई जानने तो दो गाउं और बाग भी तजबीज कर रखा है और हम दोनों के स्तीफे तयार है तो फिर इनके पास तार आ चुका होगा ये बन रहे हैं अरे तार आ चुका होता तो मैं इस कबाड खाने में इस तरह बैठा होता लाहौल विलाकुवत ये देखिए मिया सलीम ये बेगम साहिबा के कपड़े मालुम होता है के जैसे घोसन आए खूब याद दिलाया वो घोसन मुई मेरी नाक में दम किये हुए है कह गई है के जब तक पिछले महीने का हिसाब पूरा नहीं हो जाएगा एक कत्रा भी दूद का ना देगी यही सब तकाजा करने वाले कल इस बात पर फक्र करेंगे कि एक लग पती भी इनका मकरूस था तो अब तुम ही उनको आकर समझा न त़ार ले जाएए त़ार, अरे सुंगती हो त़ार आगिया त़ार अरे मिया सलीम, तार आगया, तार आगया, मैं जारू तार लेने क्या कहाँ तार आगया भई वाहरे तेरी शान, तुने दिन पलड दिये भई, एक रुपिया है क्या, मगड तुम्हारे पास कहाँ होगा मिया सलीम एक रुपिया हो तो जरा तार वाले को दियाओ आई देखो इनाम कितना निकला है बिस्मिल्ला करके खोलना तार मिया सलीम तुम्हारे हाथ मुबारक है तुम ही खोलो ठीक है ठीक है मेरे हाथ तो इस वक्त कहां प्रहें दस्तखत करने की जगह लिग गया था लखपती क्या कहा लखपती लिग गय थे तो भाई साब गलत ही क्या लिखा आपने अरे भाई तो इसे खोलो ना जल्दी से ए तो तुम खुदी क्यों नहीं खोलते ने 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 मुझे तो कुछ इखतरासा हो रहा है लेना सलीमिया देखो ज़रा रखपम कितिनी है क्यूं क्या बात है सलीमिया नहीं नहीं कुछ नहीं अरे किधर गया मेरा चश्मा लो पढ़ो महमूद भाई का तार है भावी जान कल शाम की ट्रेन से आ रही है ए लोगो अरे लोगो अरे आरे अब मैं अधे दिल को कैसे समाना है अरे मुझे बगड़ो मुझे बगड़ो अरे बजद करारे अरे मुझे ज़ impacto अरे 6 अब ही आप सुन रहे थे ये कारे ग्राइब विशे संयोजन, डॉक्टर चमनारा, आलेक, सौकत थानिवी, कलाकार, परवेज गौहर, शमाईला परवेज और वेवव श्रिवास्तव, दोने अंकन, बटिलेंग लिंग्डो और शानु मुक्सीम, निर्माण सहयोग, तनुगुप्ता, निर्माण, निर्देशन वध्वनी संपादन, वंदिना अरिमर्दन, तथा प्रस्तुती, C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली, भारत